राउल सेड़ जी मुझे लगता है आपने मेरे ठेले पर कुछ जादा ये भूसा लाद दिया ये ठेला खीचे से नहीं खीच रहा है इतनी मेने से इस ठेले को खीच रहा हूँ लेकिन खीची नहीं पा रहा है अच्छा राउल सेड़ जी एक बात बताना आप गाउं से ये भूसा खरीद के ले जाती है और सहर में फैक्टरी में जाके बेशती है आपको कापी फाइदा होता होगा देखो मोदी जी तुम्हीं इन चक्रों में मत पड़ो तुम अपना ठेला चलाओ तुम्हें भारे से मतलब है अपना भारा ले लेना मुझे इस भूसे को जल्द से जल्द फैक्टरी पहुचा ना है चलो कोई बात नहीं है राउल सेड़ जी लेकिन तोना धक्टरी तो लगा दो तबी तो जल्दी पहुचिंगे फैक्टरी इस भूसे को लेके क्योंकि ठेला मैं अकेले खेच नहीं पा रहा हूँ ठेला ओबरलोड है मोदी जी पैसे भी तो ओबरलोड ले रहे हो तुम मेरे इस भूसे को गाउंसे सहर फैक्टरी तक पहुचाने के पूरे दो अजार रुपे ले रहे हो तो अकेले ही खेच जो चलो कोई बात नहीं है अकेले ही खेचते हैं अरी अगलेस आ गया अगलेस थोना सा भूसे से भर युए ठेले में धक्का लगा देना पचास रुपे दे दूँगा लेकिन मोदी जी एक बात बताओ अपने ठेले में इतना ज्यादा भूसा भर क्यों लेते हो यह राहुल सेट जी ज्यादा पैसे का लालस दे देते हैं तुम अपने ठेले में ओबरलोड भूसा भर लेते ह पहली बात तो यह बताओ तुमने अपने ठेले को रेल बना रखा है इतना जादा भूसा लाद रखा है आगे जागे जादा ट्रापिक होने बाला है बहां तो जाम लगा दोगे तुम इसलिए तुम्हारे ओबर लोड ठेले का चालान कटेगा अगनेज क्या घर से करेले की चालान कटेगा तुम्हारे इस ओबर लोड ठेले का अरे लानु जी क्या बात करती हो 2000 का तो मुझे भाणा ही मिल रहा था और आप 4000 का चालान काटने की बात कर रहे हो चालान दोड़ा कम कर दो नहीं तो मुझे घाटा हो जाएगा 2000 रुपय का मुझे भाणा मिलेगा और 4000 का चालान कर जाएगा राहूल सेड़ जी इस चालान के पैसे तुम दोगे मुझे जी मैं चालान के पैसे क्यों दूँगा मैं तो अपना भाणा दूँगा फैक्टिरी तक भूस पहुचाओ उसका भाणा दूँगा आप ओबर लोड ठेले में भूसा लाते ही क्यों हो और भा